अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर आप बाबा फरीद यूनिवर्सिटी की जो online BSc nursing mean to say PPMT 2020 की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं कैसे करेंगे, और बेसिक बीएससी नर्सिंग PPBNET की 2020 ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए कैसे करेंगे। तो यहाँ पर देखिए बीएससी की यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इस लिंक पर क्लिक करेंगे, फिलहाल इनके होम पेज पर ही होगा ये, फ्रंट पेज नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर लिंक इनेबल्ड है, किसी भी लिंक पर क्लिक करिए। अगर बीएससी नर्सिंग के लिए करना चाहते हैं तो यहाँ पर करिए, अगर पोस्ट बेसिक के लिए करना चाहते हैं सेकंड लिंक पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपने पहले से रजिस्टर किया है तो यहाँ से रजिस्टर नंबर और पासवर्ड फिल करके आप यहाँ से अपनी डिटेल्स वगैरह जो भी एडिटिंग वगैरह देख सकते हैं, डिटेल्स वगैरह जो भी आपने फीड की है। अदरवाइज़ न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ देखिए एक लिंक बना है रजिस्ट्रेशन का, इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर देख लीजिए आपके फोर स्टेप्स हैं। स्टेप वन में आपकी रजिस्ट्रेशन होगी, आपका चलान जनरेट होगा, जो भी आपकी कैटेगरी होगी। अगर हम बात करें एससी की, उसकी फ़ीस है वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड सेवेंटी, और अगर हम बात करें जनरल की तो उसकी फ़ीस है थर्टी फाइव हंड्रेड फोर्टी रुपीज़। उसके बाद फ़ीस जब कंफर्म हो जाएगी आपकी, आप फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करेंगे और जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स मांगेगा वो अपलोड करेंगे। यहाँ पर साइज़ वगैरह दिया गया, फ़ोटो और सिग्नेचर का साइज़ क्या होना चाहिए। उसके बाद जो भी डिटेल्स वगैरह प्रॉपरली फिल करके आप एप्लीकेशन को लॉक कर देंगे और उसके बाद अपना फॉर्म है जो उसका प्रिंट आउट ले लेंगे। और बाकी सारी डिटेल्स यहाँ पर दी गई है। और यहाँ पर देखिए एक और चीज़ भी दी गई है कि आपकी जो डेट है वो दो एक दो हज़ार चार से ऊपर नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर देख लेते हैं, कैंडिडेट शुड हैव अटेन और will attain age 17 years as on thirty first December 2020। Candidates born on after, अगर जो पर्सन इसके बाद हुए हैं वो नहीं कर सकते, इसके पहले के कर सकते हैं। After are not eligible, before वाले कर सकते हैं। सो ये याद रखिएगा। सो ये करने के बाद आप यहाँ प्रोसीड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जब आप प्रोसीड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका ब्लैंक फॉर्म यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आप अपनी डिटेल फिल करेंगे, उसके बाद फादर्स नेम फिल करेंगे, कैटेगरी जो भी आपकी है उसको चूज़ कर लीजिए, डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लीजिए। उसके बाद आपका एड्रेस जो भी आएगा पूरा एड्रेस यहाँ पर फिल करिए, जेंडर आपका सेलेक्ट करिए। उसके बाद यहाँ पर परमानेंट और कोई ब्लॉक नहीं बना तो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। रेजिडेंस स्टेट कौन सी आपकी पंजाब है, डिस्ट्रिक्ट आपकी कौन सी पड़ गई उसको चूज़ करिए। आपके बोर्ड का रोल नंबर आएगा यहाँ पर टेन प्लस टू का। उसके बाद मोबाइल नंबर आप यहाँ पर फिल करिए। कोई भी प्रॉब्लम आती है आप इस नंबर पर मुझे व्हाट्सअप करके उसका सोल्यूशन ले सकते हैं।
सो, यहाँ पर हम आधार कार्ड नंबर फिल कर देते हैं। ईमेल आईडी प्रॉपरली फिल करिएगा। देखिए फ्रेंड्स, ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट्स गलत फिल कर देते हैं, इसको आप प्रॉपरली फिल करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर मार्क्स फिल करने होंगे पीसीबी के। यहाँ पर देखिए you have DMC plus one and plus two at the time of college reporting, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ मार्क्स फिल करने होंगे। प्लस वन के फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ का यहाँ कितना बनेगा, तो यहाँ चलिए जैसे मैंने टोटल थे थ्री हंड्रेड में से, तो मैंने यहाँ आप उनका टोटल कर लिए किस कितने हैं उसके अकॉर्डिंग कर लीजिए। ऐसे ही नेक्स्ट अगर आप बायो को बिलोंग करते हैं, अगर आपका यहाँ पर बायो है फर्स्ट वन प्लस वन का, सेकंड बायो प्लस टू का है, तो इसको मैं यहाँ से फिल कर देता हूँ। उसके बाद बायोलॉजी के मार्क्स आपको यहाँ पर फिल करने होंगे, तो मैं यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स कितने थे और कितने आपने गेन किए। ऐसे ही प्लस टू में से कितने आपके मैक्सिमम मार्क्स थे और कितने आपके प्लस टू जो बायोलॉजी थे उसके मार्क्स थे। उसके बाद यहाँ पर name of state of plus one, आपने कहाँ से किया, ये पंजाब से किया है, सोन स्टेट से किया, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अपना जो भी स्टेट चूज़ करेंगे। Name of state of class plus two, जिस भी आपने स्टेट से प्लस टू किया वो स्टेट चूज़ कर लीजिए, तो फिलहाल पंजाब से ही थे। उसके बाद आपको यहाँ प्लस टू का डीएमसी अपलोड करना पड़ेगा, जिसका साइज मैक्सिमम 500 के बी होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं एक डमी रिकॉर्ड फिल कर देता हूँ, उसके अकॉर्डिंग हम देख लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं इसका साइज़ कितना है, ये साइज सफिशिएंट है, इसको मैंने अपलोड कर दिया। उसके बाद do you fall under read page number 25 prospectus, उसके लिए प्रोस्पेक्टस रीड कर सकते हैं, यहाँ पर अपलोड किया गया है। तो फिलहाल नॉर्मली डिटेल देख लीजिए, प्रोस्पेक्टस को ज़रूर रीड करिए फिल करने से पहले। उसके बाद सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करिए। कोई भी आपके फॉर्म में गलती हुई तो यहाँ पर एरर मैसेज डिस्प्ले कर देगा, कोई डिटेल स्किप हुई अगर नहीं हुई तो यहाँ पर देखिए कोई एरर आ गया तो देख लेते हैं एरर कहाँ पर है। You must enter a value in the following fields, invalid Aadhaar number, तो आधार का नंबर गलत है तो इसलिए हम फिल करते हैं। तो आधार कार्ड नंबर आपका सही होना चाहिए। तो यहाँ पर चलिए एक बार फिर से कर लेते हैं इसको, सब कुछ चेक करके प्रोसीड। देखिए अगर आपका आधार कार्ड नंबर नहीं प्रॉपरली होगा तो यहाँ पर देखिए आधार कार्ड नंबर उठा लिया, अब डीएमसी नहीं, हमने यहाँ पर डीएमसी द्वारा आपको अपलोड करना होगा अगर पेज आपका रिफ्रेश हो तो। एक बार फिर से देख लेते हैं और कोई तो डिटेल नहीं हुई। अगर आपका देखिए एरर आ जाए आपके आधार कार्ड नंबर में तो सेकंड टाइम जब आपका पेज फिर से रिफ्रेश होगा तो आप क्या करेंगे, जो डीएमसी आपने प्लस टू का ऐड किया है उसको आप क्या करेंगे दोबारा फिल कर लेंगे। तो उसके बाद ये जो देखिए ये पेज बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वैसे तो आपको मैसेज आ जाता है आपके फ़ोन पे जो आपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दिया है, अगर ना आए तो उसका आप स्नैपशॉट ले लीजिए। तो मैं इसका स्नैपशॉट ले लेता हूँ, स्क्रीनशॉट। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको ऑनलाइन फ़ी पे करनी होगी। Proceed here, click here to proceed online fee. तो उसको आप फ़ीस पे करेंगे, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से आप फ़ीस वगैरह पे कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसके बाद का प्रोसेस सुन लीजिए। जब आपकी फ़ीस कंफर्म हो जाएगी, नियर अबाउट 24 आवर्स के अंदर आपकी फ़ीस कंफर्म हो जाती है। उसके बाद फ़ीस कंफर्म होने के बाद आप क्या करेंगे कि आपका जो बाकी डिटेल्स है, लाइक फ़ोटो होगी, आपके सिग्नेचर हो गए, उसके बाद आपका प्लस वन का, टेंथ का भी आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट है, वो सारे अपलोड करने पड़ेंगे स्कैन करके जो जो मांगे गए हैं। और उनका साइज़ मैंने आपको बता दिया, वैसे साइज़ वहाँ पर दिया होगा कि साइज़ कितना चाहिए, वो सारा वहाँ से देख सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट, कोई भी चीज़ अगर आपको ना पता लगे तो उसके लिए आप क्या करेंगे, प्रोस्पेक्टस को ज़रूर एक बार रीड करिए। तो ये फ्रेंड सारी प्रोसेस है। अपना रजिस्टर नंबर और पासवर्ड ज़रूर संभाल के रखिए, कई बार आपको मैसेज नहीं आता। जैसे यहाँ पर जो मैंने अभी तक नंबर फिल किया था, मुझे अभी तक जो यहाँ पर यूज़र नेम है, मीन टू से रजिस्टर नंबर और पासवर्ड अभी तक रिसीव नहीं हुआ। कई बार थोड़ा टाइम लग जाता है, अदरवाइज ईमेल आईडी पर भी आपको सेंड कर दिया जाता है। सो फ्रेंड ये प्रोसेस करके देखिए, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम फेस करते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप उसका सोल्यूशन ले सकते हैं। So thank you friends for watching this video and for your valuable time.